Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो आप भी गूगल पे सर्च कर सकते हैं Uttar Pradesh state medical faculty. तो ये भी चेक करने के बाद आप इसमें फर्स्ट लिंक पे क्लिक करिए और जितने भी स्टूडेंट कोई डिप्लोमा कोर्स करना चाहते हैं मेडिकल फील्ड में तो आपके लिए गोल्डन चांस है। अगर आपके टेंथ और ट्वेल्थ में अच्छे नंबर हैं तो आप एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करने के बाद आप ये डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हैं गवर्नमेंट और प्राइवेट कॉलेज में उत्तर प्रदेश में। तो अगर आप उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं तो ये देखिए आपके लिए एक काफ़ी अच्छी न्यूज़ है। और ये समझिए कि अगर आपको मेडिकल का कोई भी कोर्स करना है, परीक्षा नहीं देनी है, आपके टेंथ और ट्वेल्थ के परसेंटेज के बेस में इसमें एडमिशन होगा। ये state medical faculty Uttar Pradesh जो लखनऊ में है ये कंडक्ट कराती है पूरे उत्तर प्रदेश में जो गवर्नमेंट और प्राइवेट कॉलेज जितने भी हैं। तो कौन-कौन से कोर्सेस में एडमिशन होगा चलिए, और किस government college में आपका एडमिशन होगा, इसमें प्राइवेट भी कॉलेज हैं, सभी इसमें इंफॉर्मेशन एक बार देखते हैं। तो देखिए आप ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ, आप रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए, आप ऑनलाइन फॉर्म भर लीजिए। ये 30 सितंबर से शुरू हो गया है और 9 अक्टूबर तक ही है, तो ज़्यादा दिन आपके पास एप्लीकेशन फॉर्म भरने का समय नहीं है। तो आप जल्दी से एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप कर लीजिए। फिर आगे की जो प्रोसेस है वो सब आप प्रोसेस मैं एक video बनाया हूँ, अभी मैं बता दूंगा लास्ट में कैसे क्या करना है। तो आवेदन आप करिए और काउंसलिंग, फिर उसके बाद काउंसलिंग शुरू हो जाएगी। जब आप आवेदन आप पूरा कंप्लीट हो जाएगा, एप्लीकेशन फॉर्म पूरा फिलअप कर लेंगे, फिर देखिए काउंसलिंग की पूरी डेट दी, दी गई है और कौन-कौन सी डेट है, कब को क्या करना है, पूरा बना हुआ है। और देखिए video एक तो अच्छी सी बनी हुई थी, अब इसमें ये देखते हैं कि कौन-कौन से कोर्स आप कर सकते हैं। डिप्लोमा के ये सभी डिप्लोमा कोर्स हैं। पहली बात तो ये जान लीजिए इसमें कोई भी बैचलर कोर्स नहीं है, only diploma course. Diploma course 2 साल का कोर्स होता है और यह कोई भी मेडिकल फील्ड में असिस्टेंट के रूप में काम करते हैं। डिप्लोमा, डिप्लो, डिप्लोमा जो कोर्स किया जाता है। तो ये देखिए आप ये देख लीजिए diploma in lab technician, आप डी एम एल टी कर सकते हैं, diploma in lab technician, pharmacy कर सकते हैं, डी फार्मा कर सकते हैं। और ये देख लीजिए एक्सरे टेक्नीशियन 2 साल का कोर्स है, एक्सरे आप जानते ही हैं एक्सरे के बारे में। डिप्लोमा इन रेडियोथेरेपी, जो रेडियोथेरेपी होती है जिसमें आपका रेडिएशन वाला आता है, रेडियोथेरेपी जो बी आर आई टी होता है, एक रेडियोथेरेपी होता है। रेडियोथेरेपी में जितने भी डायग्नोसिस वाले आते हैं वो हो जाएगा। डिप्लोमा ब्लड ट्रांसफ्यूजन टेक्नीशियन आप ये भी कर सकते हैं, ब्लड ट्रांसफ्यूजन ब्लड डोनेशन वाला जो यहाँ पे आपकी इसमें जॉब लगती है। सीटी स्कैन टेक्नीशियन का भी कोर्स है इसमें, diploma in cardiology technician का भी कोर्स है और diploma in dialysis technician, जो किडनी जब ख़राब हो जाती है तो डायलिसिस करना पड़ता है, तो डायलिसिस का कोर्स भी है। और diploma in emergency trauma care technician, हर एक हॉस्पिटल में ट्रामा सेंटर होता है, इमरजेंसी ट्रामा सेंटर होता है, वहाँ पे आपका ट्राइज में ड्यूटी लगेगी।
Diploma in M R I, M R I जो आप एक चेकअप होता है, डायग्नोसिस होती है, तो एम आर आई का भी कोर्स है। और O T technician, operation theatre जो होते हैं वहाँ पे आपका असिस्टेंट के रूप में ओ टी टेक्नीशियन आप कर सकते हैं, अच्छा कोर्स है। ये देख लीजिए एक बैचलर कोर्स का बी ऑप्टोमेट्री होता है कि ये ऑप्टोमेट्री, ऑप्टोमेट्री ये आई के लिए होती है, आँख के लिए आप चश्मा उश्मा जो बनते हैं वही सब आप कर सकते हैं, खुद भी चला सकते हैं ऑप्टोमेट्री करके। ऑप्टोमेट्री करके खुद नहीं चला सकते, किसी के आ, आ, मतलब डॉक्टर के देख रेख में आपको चलानी पड़ेगी। डिप्लोमा इन फिजियोथेरेपी, ये देख लीजिए फिजियोथेरेपी एक बीपीटी होता है और ये क्या है, ये डीपीटी है, फिजियोथेरेपिस्ट कोर्स है। डिप्लोमा इन सैनिटेशन एक कोर्स है। Diploma in anaesthesia, anaesthesia and critical care technician, तो ये भी अभी न्यू कोर्स पिछले साल से ज्वाइन हुआ, तो ये भी है एनेस्थीसिया होते हैं, कोई भी सर्जरी के पहले एनेस्थीसिया प्रोवाइड की जाती है, जिससे पेशेंट को कोई जो सर्जरी होती है आसानी से सर्जरी की जा सकती है। Diploma in orthopaedic and plast plaster technician, ये तो आर्थोपेडिक जैसे हड्डी वाले होते हैं, कहीं पे एक्सीडेंटल होता है, कहीं पे गिर गए तो हड्डी मान लीजिए हाथ या पैर की टूट गई तो वहाँ पे क्या चीज़ होती, प्लास्टर चढ़ते हैं, तो ये एक कोर्स न्यू ऐड किया गया है, इसी ईयर ऐड किया गया है। तो इतने कोर्स, सोलह कोर्स हैं, सोलह कोर्स में एडमिशन आप ले सकते हैं। और कहाँ पे एडमिशन आपका होगा, किस किस government college और प्राइवेट कॉलेज में आप एडमिशन ले सकेंगे, इसकी जो फीस भरने की एक हज़ार रुपये आप फीस भरेंगे, रजिस्ट्रेशन फ़ीस पाँच सौ रुपये हैं। और ऑनलाइन काउंसलिंग, ऑफलाइन अगर काउंसलिंग कराएंगे तो सात सौ रुपये और ऑनलाइन अगर काउंसलिंग कराएंगे तो पाँच सौ रुपये रजिस्ट्रेशन के लिए, और एक हज़ार रुपये आप एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करेंगे, चाहे जो भी कैटेगरी है। ये देख लीजिए फ़ोटो, आप कंप्यूटराइज फ़ोटो, कंप्यूटराइज नेम और डेट आप करवा लीजिएगा न्यू फ़ोटो। तो ये सब चीज़ें हो जाएंगी, कैसे क्या चीज़ें हैं और कितनी फ़ीसें हैं। तो मैंने गवर्नमेंट वाली फ़ीसें, फ़ीस भी गवर्नमेंट की दिखाई थी, इसमें देख लीजिए सब चौबीस हज़ार पर ईयर लगेगा, हॉस्टल का अलग से लगेगा। और हॉस्टल कहीं कोई कोई जो government college है वो हॉस्टल आपको प्रोवाइड करेंगे कम फीसों में, पाँच छः हज़ार पर ईयर हॉस्टल की फ़ीस लगती है। और कहीं कहीं कॉलेज में हॉस्टल नहीं है तो आपको खुद रूम लेके आपको पढ़ाई करनी पड़ेगी। तो ये चीज़ें हैं। चलिए देखते हैं कुछ government college की लिस्ट देख लेते हैं। अगर अच्छे नंबर आपके रहेंगे टेंथ और ट्वेल्थ में दोनों परसेंटेज जोड़ के अगर आपके 155 के ऊपर आ रहे हैं, 160 के ऊपर मान के चलिए, तो आपके ADMISSION government college में हो जाएगा। आप अपना क्राइटेरिया फिक्स कर लीजिए। ये देख लीजिए इतने ही government college हैं, इतने government college हैं किस किस कोर्स के लिए, डिप्लोमा, ये देख लीजिए डिप्लोमा इन लैब टेक्नीशियन। अगर आपको डीएमएलटी करना है तो डीएमएलटी बेस्ट कोर्स है। इस यहाँ यहाँ ये सभी government college हैं, यहाँ से आप डिप्लोमा डीएमएलटी कर सकते हैं। लैब टेक्नीशियन फिरोजाबाद से कर सकते हैं, government college है।
गोरखपुर से कर सकते हैं, government college है, लेकिन गोरखपुर में हॉस्टल आपको प्रोवाइड नहीं की जाएगी, खुद आपको रूम लेना पड़ेगा। Doctor Ram Manohar Lohia institute of medical science जो लखनऊ में है, ये भी government college है, कानपुर में है, यहाँ पे खुद आपको हॉस्टल लेना पड़ेगा, हॉस्टल प्रोवाइड नहीं है, आपको प्राइवेट हॉस्टल लेना पड़ेगा। गवर्नमेंटेड मेडिकल कॉलेज अंबेडकर नगर में है, आजमगढ़ में है, जालौन में है, ये देख लीजिए कन्नौज, और पैरामेडिकल ये किंग जॉर्ज लखनऊ में है, और L L R M medical college Meerut में है। तो यहाँ से आप D M L T course कर सकते हैं अगर आपको D M L T course करना है। D M L T course कितनी सीटें हैं, ये सीटों की संख्या दी गई है, और यहाँ जब करेंगे तो वही चौबीस हज़ार रुपये आपको फीस देने पड़ेंगे। और, और कुछ कॉलेज हैं डी एम एल टी के लिए, देखिए काफ़ी कॉलेज है। मेरठ के बाद आपका इलाहाबाद है, झांसी है, गौतम बुद्ध नगर है, आपका ये देख लीजिए शाहजहाँपुर है, आगरा है, और मेडिकल कॉलेज सहारनपुर है। नेक्स्ट में सैफई इटावा, सैफई इटावा से अगर आप डी एम एल टी करते हैं तो पचास सीटें हैं। यहाँ से अगर आप करते हैं तो सैफई में आपको हॉस्टल मिल जाएगा, गवर्नमेंटेड हॉस्पिटल, गवर्नमेंटेड हॉस्टल मिलेगा आपको। चार हज़ार आठ मतलब समथिंग में पाँच हज़ार पर ईयर लगता है हॉस्टल का, और मेस चार्ज तो अलग से लगेगा। बनारस से आप कर सकते हैं डी एम एल टी, लखनऊ से, और ये देख लीजिए लखनऊ में का ये सब यहाँ से प्राइवेट कॉलेज शुरू हो गए बनारस से। ये देख लीजिए government college यहीं से सत्रह government college हैं। अगर आपको डी एम एल टी कोर्स करना है तो सत्रह government college हैं, और प्राइवेट कॉलेज ये सभी हैं। अगर प्राइवेट कॉलेज की बात करें कि फ़ीस कितनी, डिप्लोमा कोर्स की कितनी फ़ीस लगेगी, तो ये मान के चलिए कि साठ हज़ार से लेके नब्बे हज़ार तक आपकी फ़ीस लगेगी। आपके लगेगी साठ हज़ार से लेके नब्बे हज़ार तक फ़ीस लगेगी। तो आप अपना मैनेज कर लीजिए कि इतनी फ़ीस आपकी लगेगी प्राइवेट कॉलेज में। तो ये देख लीजिए ये सभी प्राइवेट कॉलेज हैं, कितनी सीटें हैं डी एम एल टी के लिए, ये सभी सीटें हैं। अगर आप करना साथ करना चाहेंगे एक्सरे टेक्नीशियन तो देख लीजिए ये government college की सीटें सभी दी गई हैं, कहाँ कहाँ पे है ये आप स्क्रीनशॉट लेके आप देख सकते हैं कि ये सभी government college हैं और प्राइवेट कॉलेज एक्सरे टेक्नीशियन के लिए ये सभी प्राइवेट कॉलेज भी इसमें इंक्लूड हैं। और इन रेडियोथेरेपी टेक्नीशियन करना है तो ये देख लीजिए government college कुछ हैं, बनारस, लखनऊ, कानपुर, लखनऊ, ये देख लीजिए। फिर उसके बाद अगर आप फार्मेसी, ये इम्पॉर्टेंट है, फार्मेसी का पांच कॉलेज है। डी फार्मा अगर जिस स्टूडेंट को करना है तो पांच government college हैं और सभी में seventy five, seventy five, seventy five, पचहत्तर, पचहत्तर सीटें हैं जो लखनऊ में है। ये देख लीजिए ये आपका प्राइवेट कॉलेज है, जो पाँचवा नंबर है प्राइवेट है, थर्टी नाइन सीटें हैं। चिन्हाट में ये है, चिन्हाट लखनऊ में है, इंस्टीट्यूट ऑफ पैरामेडिकल। तो ये चार कॉलेज है, ये चारों क्या हैं, government college हैं। अच्छी बात है। तो अगर आपको डी फार्मा करना है तो अगर आप कैटेगरी की बात करें या फिर जनरल कैटेगरी की बात करें तो 175 के प्लस जिसका होगा, इंटर और हाई स्कूल मिला के परसेंटेज 175 या 170 के प्लस होगा तो इसमें आपका एडमिशन हो जाएगा। कानपुर में है, मेरठ में है, इलाहाबाद में है, आगरा में है। ये चार कॉलेज हैं जो डिप्लोमा आप डी फार्मा कर सकते हैं government college से। तो अगर ये देखिए नेक्स्ट में चलिए, ये आप डिप्लोमा और अगर करना चाहते हैं, डी फार्मा करना चाहते हैं तो ये सभी प्राइवेट कॉलेज हैं, आप यहाँ से भी प्रशिक्षण आप कर सकते हैं। तो काफ़ी प्राइवेट भी कॉलेज हैं। नेक्स्ट में चलिए देखते हैं। और ये डिप्लोमा इन एनेस्थीसिया, जो एनेस्थीसिया जिसको करना है, और काफ़ी ऐसे ऐसे देख लीजिएगा आप हैं, काफ़ी कॉलेज हैं। तो आप अगर आपको ये फॉर्म ज़रूर भरना चाहिए। अगर आपको डिप्लोमा करने हैं तो आपके पास गोल्डन चांस है और हमेशा हर ईयर हर साल ये कोर्स परसेंटेज के बेस पे आपके होते हैं, इंटर और हाई स्कूल के परसेंटेज के बेस में। तो कितनी प्राइवेट, ये काफ़ी स्टूडेंट यही पूछ रहे हैं कि प्राइवेट कॉलेज अगर मुझे लेना है प्राइवेट कॉलेज तो कितने कट ऑफ मुझे चाहिए। प्राइवेट कॉलेज के लिए देखिए, अगर आपके 130 होगा, 120 होगा, 110 होगा, इंटर हाई स्कूल दोनों परसेंटेज मिला के 100 होगा, तब भी आपको मिल जाएगा प्राइवेट कॉलेज। लेकिन government college के लिए बता दिए कि कितनी चाहिए। अगर आपका मिनिमम की बात करें तो 150 के ऊपर चाहिए। और अगर टॉप कॉलेज जो गवर्नमेंट के टॉप कॉलेज हैं, अच्छे कॉलेज हैं, तो जैसे लखनऊ, कानपुर ये सब हो गया, गोरखपुर आपका हो गया और सैफई इटावा, तो वहाँ के लिए आपको वन सिक्सटी फाइव, एक सौ पैंसठ के ऊपर होने चाहिए, 170, 75 ऐसे होने चाहिए। तो ये चीज़ हो जाएगा। हॉस्टल फीस, हॉस्टल कहीं कहीं कॉलेज में आपको मिलेगी, कहीं नहीं मिलेगी, तो आप पहले एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप कर लीजिए, उसी के अकॉर्डिंग आप चूज कर लीजिएगा कि कहाँ पे हॉस्टल है। सैफई में तो हॉस्टल है, मुझे एकदम कन्फर्म है 100%। और ये देख लीजिए, तो गवर्नमेंट कितना कट ऑफ जाएगा मैंने बता दिया, प्राइवेट कॉलेज की फ़ीस भी बता दी, तो काफ़ी चीज़ें आपको कंफर्म हो गई हैं। और अगर कुछ भी आपको इसमें कंफ्यूजन है कि कोई भी मेरा क्वेश्चन सॉल्व नहीं हुआ है तो आप एक video और देखिए, मैंने अपने चैनल पे अपलोड किया। तो मेरे चैनल का नाम सर्च कर लीजिए, seat in NEET channel search कर लीजिए, और ये मेरे चैनल का लोगो है, इस पर आप क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद देखिए मेरे चैनल के video सेक्शन में आप जाइए। video सेक्शन में जैसे ही जाएंगे आप इस पर क्लिक करेंगे video पे, ये देखिए ये मैंने अभी कल ही ये video अपलोड किया था। ये video आप पूरा देख लीजिए और इसके बारे में पूरी आपको नॉलेज हो जाएगी। और नेक्स्ट ईयर अभी जब काउंसलिंग कंप्लीट हो जाएगी तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी मैं लगभग तीन साल से करा ही रहा हूँ। जो भी student BSc nursing, paramedical, pharmacy या NEET से संबंधित तैयारी करते हैं तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी मैं इतना अच्छे से करा देता हूँ कि आसानी से आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी से कोई क्वेश्चन गलत नहीं होता है। अगर आप डेडिकेशन के साथ पूरे साल तैयारी करते हैं और जो जो स्टेप वाइज मैं बताता हूँ वो आप अगर करते हैं। चलिए नेक्स्ट video में न्यू अपडेट के साथ आएंगे।